प्यम्मोधी के ड्रीम प्रोजेक्ट में से एक काशी रोपवे का सपना साकार होने जा रहा है जिसके तहद वारार्सी में अब रोपवे से ट्रॉली चलेंगी वारार्सी में देश का पहला अर्बन रोपवे ट्रांस्पोर्ट बन रहा है पहले चरण का 70% काम लगभग पूरा भी हो गया है जुलाई में कैंट से रथे आत्रा तक ट्राल रन किया जाएगा रोपवे की कुल लंबाई 3.75 किलो मीटर होगी इसमें 5 स्टेशन बनाए जाएंगे चढ़ने उतरने के लिए 4 स्टेशन भी होगे इन 4 स्टेशनों में पहला कैंट रेलवे स्टेशन होगा जहां से रोपवे शुरू हो रहा है दूसरा मिद्या पीट, तीसरा रथियात्रा, चौधा और अंतिम स्टेशन गौदॉलिया होगा पहले चरण में कैंट से रथियात्रा के बीच कुल 18 टावर लगाए जाने हैं इनमें से 12 टावर खड़े हो चुके हैं दूसरे चरण में इस रथियात्रा से गौदॉलिया के बीच काम शुरू होगा इस पूरे प्रोजेक्ट में कुल 28 टावर खड़े होंगे और चार स्टेशन बनेंगे रोपवे स्टेशनों पर मेट्रों की तर्ज पर टिकट और डिजिटल पास की सुविधा होगी अलग-अलग फेज में कैसे इसका संचालन होगा, किती देर में सफर पूरा होगा इन सारी व्यवस्थाओं को अंतिम रूप देने के लिए अधिकारी चुट गया है फिलहाल मशीनों का इंस्टॉलेशन शुरू हो चुका है जिससे स्विज़ लेंड के इंजीनियर्स तयार कर रहे है रोपवे के अधिकारियों के अरुसार, गोंडोला की पहली खेब वारान से आचुकी है और जल्द ही इसका ट्रायल रन शुरू हो जाएगा जो लगना है मुझा लगता आप जल्दी इसी रोपवे को जो तो आस्मान में देखेंगे रोपवे के सर्वेश शुरू होने के बाद बड़ी संख्या में पर्यटक यात्रा कर सकेंगे हर डेर से दो मिनट के अंतराल में यात्रियों को गोंडोला अपलब्ध होगा एक दिशा में तीन हजाल लोग यात्रा कर सकेंगे गोदोलिया से कैन ड्रेलवे स्टेशन पहुशने में मात्र 16 मिनट लगेगा एक ट्रॉली में लगबग 10 यात्री सवार होंगे माना जा रहा है कि अर्बन रोपे ट्रांस्पोर्ट से शेहर में ट्राफिक कम करने में मदद मिलेगी साथ ही पॉल्यूशन भी कम होगा रवी पांडे न्यूजेटी पारानसी और अब आपको दिखाते हैं तीन का तर्कामें 5 मिनट में 25 हब